आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे गाढ़ रिश्ते या फ़िश के रिश्ते कैसे बना सकते हैं। wazwaan में तो रिश्ते सबको बहुत पसंद होते हैं और हम आपके लिए लाए हैं ये आसान तरीका फ़िश के रिश्तों को घर पे बनाने का। आप ये वीडियो ज़रूर एंड तक देखिएगा, ये काफ़ी ज़्यादा लजीज रेसिपी है, I am sure आपको बहुत पसंद आएगी। हमारे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पे ज़रूर हमें अपना पिक्चर फीडबैक सेंड कीजिएगा, हम शेयर करेंगे अपने फॉलोअर्स के साथ। और हमारी चैनल Kashmir Food Fusion को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली से भी सब्सक्राइब कराइए। सबसे पहले हमने लिया यहाँ पे फ़िश दो किलो तक। अगर आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करते हैं तो आपको पता होगा हमारे पास एक अप्रॉक्सीमेटली पाँच किलो की फ़िश थी, उसका हाफ है ये। तो ये दो किलो फ़िश हमने ली है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग फ़िश यूज़ कर सकते हैं। और wazwaan में इसको लैम्ब का मीट भी यूज़ किया जाता है, लेकिन हमने यहाँ पे यूज़ नहीं किया है वो। साथ में हमने लिया है लैम्ब का फ़ैट, चर्बी हंड्रेड ग्राम्स, एनिमल फ़ैट, ये भी हमने बुचर से लिया है। अगर आप ये यूज़ नहीं कर सकते हैं तो आपको इसके बदले में मैदा और बेसन डालना है ज़रूरी। फिर हमने लिए हैं दो प्याज, टू अनियंस। फिर हमने लिया है मस्टर्ड ऑयल जिसमें हमने सारी कुकिंग की है। बाकी इंग्रेडिएंट्स जो हमने यूज़ किए हैं वो है रेड चिली पाउडर, वज़ल मरचवांगन, टर्मरिक, लेदर, सॉल्ट, नून, जिंजर पाउडर, शौंठ, ब्लैक कार्डमम, बड़ल, ग्रीन कार्डमम, नेचल, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, दगित अदरक रुहन, या तो आप नॉर्मल गार्लिक ले सकते हैं, क्यूमिन सीड्स, ज़्यूर, सिनेमन एंड क्लोव्स, दालचीन तो रौंग। हमने यहाँ पे टमाटो प्यूरी भी यूज़ की है। सबसे पहले हम पैन लेंगे, उसमें पानी डालेंगे और फ़िश डाल देंगे। पानी फ़िश को कवर करना चाहिए। फिर लेंगे हम हल्दी आधी छोटी चम्मच, वो इसमें ऐड कर देंगे। और साथ में हम इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट तकरीबन एक छोटी चम्मच। आप इसको उबाल लाएंगे। अगर आपके पास बोनलेस फ़िश है तो ये स्टेप आपको ज़रूरी नहीं है क्योंकि उसमें ऑलरेडी बोन्स नहीं होंगे। इससे हम इसको बोन्स रिमूव करने के लिए सॉफ्ट कर रहे हैं। इसको उबालना है जब तक नहीं सॉफ्ट हो जाए मीट। यहाँ हमने लिया है मॉर्टल एंड पेसल ছোट नियम। इसमें हम जो एनिमल फैट हमने लिया है लैम्ब का फैट, वो डाल देंगे। ये पहले हमने गर्म पानी में रखा था, अब इसको पानी से आप निचोड़ के इसमें डाल देंगे और हम इसको थोड़ा सा ग्राइंड करेंगे, कूटेंगे। उससे ऐसा होगा कि ये एक कॉमन शेप पकड़ेगा, क्योंकि ये अभी आप देख सकते हैं ये सेपरेट है, ये अच्छी शेप में नहीं है। इस तरीके से आपको उसको कूटना है ताकि ये एक ही शेप रिटेन करे। आप ये मिक्सर ग्राइंडर में भी कर सकते हैं। फिर आपको इसको एक शेप देनी है, चाहे आप राउंड शेप दे दे या रेक्टेंगुलर शेप दे दे, ताकि ये एक ही कॉमन शेप पकड़े और हम इसको फिर फर्दर यूज़ कर सकें। हम यहाँ पे पैन का लिड उठा रहे हैं और देखेंगे फ़िश सॉफ्ट हुई है। ये देखिए फ़िश जो है वो सॉफ्ट हो गई है, इसका मीट उठ रहा है। अब हम इसको रिमूव कर देंगे बोन्स पे से, कांटों पे से सारे जो मीट है वो उठा देंगे, या तो आप हाथ से उठा सकते हैं इस तरीके से, लेकिन ये काफ़ी गर्म होती है। तो इसका दूसरा आसान तरीका है जो इसमें अब ये सेंट्रल पोर्शन होता है इसकी बोन का, आप वहाँ पे इसको पकड़ सकते हैं और इसको झाड़िए। आप झाड़ने से जो इसमें सारा मीट है वो सारा गिर जाएगा। तो आपको इस तरीके इसको शेक करना है, झाड़ना है, ताकि जो मीट है इसमें वो सॉफ्ट तो ऑलरेडी होता ही है, वो सारी हड्डियों पे बोन्स पे से वो गिर जाएगा और कांटे आपके सेपरेट हो जाएंगे और मीट सेपरेट हो जाएगा।
ये आप देख सकते हैं। तो सेम वे में आपको भी करना है, आप इसको बहुत झाड़ेंगे तो सारा उतर जाएगा इस पे से मीट। अब आपको चूज़ करना है, मीट का पोर्शन सेपरेट रखना है और जो इसमें बाकी कांटे वगैरह है वो अलग करके रख देंगे आप। और आप चेक करेंगे कि जो इसका आउटर कवर है वो भी आपको नहीं डालना है फ़िश का, हमें सिर्फ अंदर का वाइट मीट चाहिए। तो कांटे देखिए ये हम रिमूव कर देंगे अच्छे तरीके से जितने आपसे हो सकते हैं, बाकी तो फिर ग्राइंड हो जाएंगे। ये देखिए अब हमारे पास ये फ़िश का मीट है, ये जो इसका आउटर कवर है ये हमें नहीं चाहिए स्किन, और ये बोन्स वगैरह है जो हम फेंक देंगे। तो हमारे पास अब मीट हमने डाल दिया फिर से इसमें, जो कश्मीरी में इसको नियम बोलते हैं, और ये सोट है, तो हम इसको मॉर्टल एंड पेसल में डाल रहे हैं और हम इसको कूटेंगे जब तक ना ये सॉफ्ट हो जाए। तो आप अगर आप डाल देंगे इसमें एनिमल फैट भी हम, अगर आप चाहें तो आप मिक्सर ग्राइंडर का यूज़ कर सकते हैं। हाँ, थोड़ा टेक्सचर में वेरिएशन आएगी बट आपका काम हो जाएगा। ये कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आपके पास मॉर्टल एंड पेसल ही होना चाहिए, छोटा तो नियम ही होना चाहिए। बट येस, आजकल क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम है और ये ज़्यादा ऑथेंटिक वे है। अब हमने लिए हैं आठ बड़ी इलायची और छः छोटी इलायची, eight black cardamom, six green cardamom, उनके हमने सीड्स निकाल दिए हैं। अब डाल देंगे हम इसमें उनके सीड्स। फिर जाएगा इसमें ज़ीरा एक छोटी चम्मच, देखिए। फिर हम डाल देंगे इसमें जिंजर पाउडर या शौंठ एक छोटी चम्मच, और इसमें नमक आप डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अगर आपके पास अब मीट है यहाँ पे आप वो भी डाल दीजिएगा, मस्क कश्मीरी में बोलते हैं उसको, वो आप डाल दीजिएगा क्योंकि wazwaan में वो यूज़ होता है, उसी से ये इसमें जो है ये रिटेन अपनी शेप करता है rista, क्योंकि उसमें ज़्यादा वरना वो गिर जाएगा, rista टूट जाएगा। अब हम इसमें यहाँ पे अंडे दो डाल देंगे, टू एग्स, और आपको इसको आधे घंटे रखना है। फिर ऐसे ही अंडे डालने के बाद don't forget it, दो अंडे डाल दीजिएगा आप यहाँ पे। तो आधे घंटे के सेपरेट रखने के बाद हम लेंगे दूसरे पैन में पानी, गर्म पानी, उसमें हम डाल देंगे हल्दी एक छोटी चम्मच। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक दालचीनी की स्टिक, छः लौंग, तीन बड़ी इलायची, पाँच छोटी इलायची। और आपको इसको बहुत उबालना है, बहुत ज़्यादा उबालना है जितना कि इसमें जो उनके फ्लेवर्स है वो आ जाए मसालों के पानी में। अब जो हमारे पास ये आधे घंटे को हमने रखा था सेपरेट करके मिक्सचर इसका, हम ये डाल देंगे अब रिश्ते बना के। आपको किस साइज़ के रिश्ते चाहिए that's your own preference. ये हम इसलिए डाल रहे हैं इस पानी में ताकि इसमें जो है जो फ्लेवर्स गए थे मसालों के वो इनमें आ जाए रिश्तों में और थोड़ी सी ये राउंड शेप जो है वो रिटेन करें। लेकिन आप याद रखिए इसको बहुत उबालना आपको नहीं है इसमें, क्योंकि जो हमारे पास एनिमल फ़ैट लिया है हमने इसमें वो जो है वो पिघल जाएगा और उससे जो ये रिश्ते हैं वो टूट जाएंगे, आपके सेपरेट हो जाएंगे। इसलिए आपको इसको एक उबाल तक लाना है, ज़्यादा देर नहीं उबालना है इस पानी में। एक उबाल इसलिए लाना है, इसको स्मेल वगैरह चली जाएगी, जो इसमें फ़िश में होती है जो अजीब स्मेल वो चली जाएगी और ये गोल शेप के रह जाएंगे और फ्लेवर्स भी इसमें आ जाएंगे मसालों के। फिर आपको इनको सेपरेट रिश्तों को निकाल के रख देना है। याद रखिएगा ज़्यादा नहीं उबालिएगा, ये टूट जाएंगे, हल्का सा ही उबालना है इसमें। अब लेंगे हम मस्टर्ड ऑयल एक और पैन में, तो इसमें हम इनको फ्राई करेंगे। जब इसमें स्मोक निकल जाएगी, ये देखिए गर्म हो चुका है। अब आपको फ्राई करने हैं ये रिश्ते। फ्राई करने से जो इनकी शेप है वो बरकरार रहेगी, क्योंकि हमने इसमें, मैं जैसा कि बोल चुकी हूँ, मटन यूज़ नहीं किया है। वाज़ा में मटन यूज़ होता है तो हमने मटन यूज़ नहीं किया है, इसलिए हम इसको अब फ्राई कर रहे हैं। अंडे हमने डाल दिए हैं, आप भी डालेंगे दो एग्स। और अगर आपके पास एनिमल फ़ैट नहीं है तो मैं बोल चुकी हूँ आपको मैदा और बेसन यूज़ करना है उसके बदले, और अंडे भी डाल देंगे आप। तो सारे हमने रिश्ते निकाल के रख दिए फ्राई करके, हल्का फ्राई। अब लेंगे हम मस्टर्ड ऑयल एक और वेसल में, हमने यहाँ पे कॉपर वेसल ली है, उसमें डाल दिया हमने एक कटा हुआ प्याज और डाल देंगे हम इसमें हम टमाटो प्यूरी। अगर आपके पास टमाटर हैं घर के, आप उनको भी आराम से मिक्सर ग्राइंडर में प्यूरी बना के डाल सकते हैं। तो अच्छे से आप इनको फ्राई करेंगे। टमाटर को आपको फ्राई करना है जब तक नहीं तेल सेपरेट हो जाए। ऑयल आप कितना खाना चाहते हैं इस रेसिपी में, that is your own choice. हाँ, इन रेसिपीज़ में ऑयल थोड़ा ज़्यादा यूज़ होता है, मगर अगर आप डाइट कॉन्शियस है, हेल्थ कॉन्शियस है, आप प्लीज़ ऑयल, नमक, मिर्ची वगैरह अपने चॉइस के अकॉर्डिंग लीजिए। फ्राई होने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक दालचीनी की स्टिक, चार लौंग, पाँच छोटी इलायची, दो बड़ी इलायची। फिर डाल देंगे हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट एक छोटी चम्मच, भर के एक छोटी चम्मच आप डाल दीजिएगा। ये देखिए, आप देख सकते हैं ऑयल ऑलरेडी सेपरेट हो चुका है, टमेटोज फ्राई हो चुके हैं। अब डाल देंगे हम जिंजर पाउडर आधी छोटी चम्मच, ये शौंठ, हल्दी जाएगी इसमें एक छोटी चम्मच, लाल मिर्च हमने डाल दिया है डेढ़ छोटी चम्मच, वन एंड हाफ टी स्पून हमने डाल दिया है रेड चिली पाउडर। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप एडजस्ट करेंगे। अच्छे से सारे स्पाइसेस जो हमने ऐड किए उनको आप मिक्स करेंगे टमेटोज़ के साथ और ऑयल के साथ। तो टमाटर आपको बहुत अच्छे से फ्राई करने हैं क्योंकि उनमें टाइम लगता है, and that's the main thing, tomato should be well done, तब अच्छे टेस्ट आएगा आपकी करी में। अब इसमें हम डाल देंगे पानी। पानी आपको अच्छी क्वांटिटी में डालना है क्योंकि उनमें हमें रिश्तों को बॉईल करना है। ये देखिए हमने पानी इसमें ऐड कर दिया है। हमने यहाँ पे कॉपर वेसल ली है, आप कोई भी पैन वगैरह ले सकते हैं ये सब करने के लिए। तो अब जो हमने सारे रिश्ते फ्राई करके रख दिए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। या हमने बहुत फ्राई नहीं किए थे, हल्का सा हमने ब्राउन कलर के कर दिए हैं, सॉफ्ट है ये टेक्सचर में। तो आप इनको डाल देंगे वन बाय वन और इनको उबालने के लिए रख देंगे इसमें।
तो ये क्योंकि उबल रहा है ऑलरेडी, हमारी करी उबल रही है, उसमें हम डाल देंगे सारे रिश्ते जो हमने फ्राई करके रख दिए थे सेपरेट प्लेट पे। और अब हम इसमें फ्लेवर्स जाने चाहिए टमाटोज़ के, इसीलिए हम इसको अब इसी में रख देंगे जब तक ये करी जो है और रिड्यूस ना हो जाए, आपको जितनी डिज़ायर्ड कंसिस्टेंसी है उतनी की ना हो जाए और जो रिश्ते हैं उनमें फ्लेवर्स चले जाए सारे स्पाइसेस के और टमाटर वगैरह के। तो आप देख सकते हैं ये उबल रही है इसमें। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारा कलर इसके स्पाइसेस का है और टमाटोज़ का है and you can see how beautiful it looks. तो मुंह में तो पानी आ जाता है यहीं पे देख कर ये। आप ये रेसिपी जब ट्राई करेंगे आई एम श्योर आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। आप इसको लिड से कवर करेंगे और करी रिड्यूस करेंगे जब तक ना आप चाहते हैं जितनी कंसिस्टेंसी की करी आ जाए आपकी। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये उबल रहे हैं। रेसिपी बनाने में आसान है। हाँ, स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं सारे, तब जाके आपका रिज़ल्ट अच्छा आएगा। अब हम इसको डिश आउट करेंगे। इसको कश्मीर में खाया जाता है हॉट राइस के साथ। आप हॉट स्टीम्ड राइस के साथ, आप रोटी चावल के साथ भी खा सकते हैं according to your own choice and preference. तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके हमें फीडबैक सेंड कीजिएगा। ख़ास तौर पे हमारे इंस्टाग्राम पेज को फॉलो कीजिएगा, वहाँ पे हम यूजुअली एक्टिव होते हैं और आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे। और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि आपको हमारे वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें।